हेलो एवरिवन कैसे हो आप सब उमीद है सब अच्छे होंगे तो एक वाज फिसे स्वागत है जी आपका अपनी योटव चैनल ब्लॉग्स बिदमीन कॉर्णर में और यहां पे जो है नाक्ष जो है आग से करा इसको लग दिये ठंड और मैं बना रही हूं आज बैंगन का तो चलिए बना लेते हैं आज बैंगन का बढ़ते के लिए और उसके लिए मैंने टमाटर प्यास लेसुन और अधरक बगयरा ले लिया है अधरक और लेसुन थोड़ा ज्यादा डालूंगी इसका फ्लेबर जो है बैंगन के बढ़ते में बहुत ही अच्छा आता है और मैं जो एब मसाले को जो एक दूकस करूंगी इससे जो एब ठीक रहता है मैं हर एक सबजी मैंसे करती हूँ फटा फट जो है कदूकस करके मसाला तियार कर लेती हूँ ये सबसे इजी तरीक करता है मैं जो ए टमाटर प्यास कोई इकठा ही कदूकस करती हूँ और इकठा ही भू तेश्टी बनती है साथ में अधरक कदुकस कर लूँगी और लसुन बगयरा सारा डाल दिया मैंने सारा एक साथ ही बून लूँगी और सच मानिए बहुत ही टेश्टी बनती है से सब लूए अब जो है मसाला मेरो हो गया थियार और रखनोंगी मैं कड़ाई को आज क्योंकि मैं थोड़ी लेट हो गया है हमारी चुले वाली कड़ाई इसलिए जो है यह नीचे से काली रखी हुई है तेल हो चुका है गरम और इसमें जो अभी मैं धनिया जीरा एड़ कर दूँगी तो और इसके बाद जो है मैंने जो टमाटर प्याज अद्रक लहचुन सारा मसाला तियार किया था बो डाल के भून दिसको यह सिंपल तरीका उता है सबसी दनाने का इसमें ठेश्ट में कोई भी फरक नहीं था तो अभी जो है मसाला मैक्सिमम भून नहीं चुका है और इसमें म अभी डालूंगी में इसमें बैंगन जो कि मैंने अच्छे से मैश कर लिये थे तो अभी जो है मैं डाल दूंगी इसमें बैंगन और बन जाएगा हमारा बैंगन का बादा तो दिखाते हैं साइड क्या हो रहा है यहां पे नक्स जो बना रहा था चिपस और यह है दूसरे दिन का वीडियो यहां पे जो हम आगे हैं खेतों को साफ करने मक्की लगाई हुई थी पहले और अभी जो है खेतों की सफाई चली हुई है यह जो गास बेगारा यह सारा निकालना है और बच्चों को थी दोनों को छुटी तो नक्स को मैं ले आई थी अपने साथ क्योंकि घर पे भी यह शरारतें करता है और टीबी देखेगा यह फोन पकड़े रखेगा पढ़ाई तो तब ही करेगा जब मैं साथ में बैठूंगी तो मैंने बोला चलो साथ में ले जाती हूँ और थोड़ा साथ में रहेगा तो काम भी करेगा और घर में तो वास इसने फॉन देखना है और यहां पे यह निकार राएर मक्की के टंड़ू तो अब ही मैं जा रही हूँ घास काटने और आजकल जला हुए घास की गटाई का काम और दुराटी मैं ने ले ली है तो साथ में ले ली है मैंने पानी की बोटल तो अभी जो मैं पहुंच चुकी हूँ घस की खराटी में और आज कल जो है घस काटने का काम चला हुआ हूँ पहले जो मैं दुपटा बांद लूगी क्योंकि घस में जो बहुत सारी डैश्ट होती है और दूप से बचाब हो जाएगा ये बेश्ट तरीक होता है मूद लगयी हूए हैं कोई खेट खाले कर रहा है कोई घस काट रहा है डिबाली भी आ रही है लेकिन गाओं के लोगों का ये काम चल ऊबाता है लेकिन जितना सेहरों में होता है न वैसे इंजुय हो नहीं पाता है क्योंगि हमारे इधर जो बहुत ही काम होता है काम करना पड़ते है खेतों होगे न तो वैसे तो हमने घास कटवाने के लिए लगाई भी हैं लेकिन खुद भी कातना है बाकी कटवा लिया हमने गहास पूरा पूरा दिन यहां पे गहास काटना पड़ता है और खाना बगार भी कई बार जो है इदर लेते हैं लेकिन यह जो हमारे घर के निजदी की है तो हम घर पर जाके खाना खाएंगे तो ऐसी होती है कुछ गाउं की लाइफ तो जहां पर बहुत सारा काम करना पड़ता है और चलिए काट लेते हैं घास तो अभी जो हमने इतना घास काट लिया है मम्मी जी भी आये हैं वह हैं साथ में और यह हमारा यहां पर घास काट कर लिया है और बहां आगे तक जो है यह सारा घास काट करना है जो बिजली के खंबे दिख रहे हैं ना बहां तक जो हमारा यह सारा घास है तो इस तरह का है यहां का कुछ प्यू तो अभी जो हमारा घास सुक चुका है और हमें इसे ढोना है तो मैं जा रही हूँ गास ढोने डैड़ जी जो रेटे बांध रहे हैं तो हमें लाने रेटे डोके और नाक को मैं अपने साथ लेके जा रही हूँ क्योंकि यह इसको घर में छोड़ूंगी ना तो बस यह सरात्ते हैं करेगा इसलिए मैं इसको साथ में रखती हूँ क्योंकि यह बहुत सारी सरात्ते हैं करता घर में अके लिए रखे फिर तो क्योंकि यह बहुत सब्सक्राइब करते हैं तो अगी ओज्यादा कात रही है और अद्धा मेने की अथा अधा दिख सकते हो आप नक्स जो एक घास काट कर रहा है और मना करने की बाफ जूद मनी मान रहा है है हाथ मत काट कर लेना देदे अब द्राटी मैंने काटना है देदे नाक्स से तो खराब कर रहा घास है यह सारा घास जो हमने पहले काटा हुआ था अभी जो है इसको बदलना है मतलब दोन्नों तरफ से इसको सुखाया जाता है जैसे यह रखा हुआ पुला तो इसको ऐसे करके पल्टना पड़ेगा फिर सुखेगा यह घास यहाँ पर जादा तरचाया रहती है तो घास जो है काम ही सुखता है घास जो है मैंने कट कर लिया है और अभी जो है दो पहर का टाइम हो रहा है बारा बज़रे हैं तो अभी जो मैंने घास को पल्टी करना है दोनों साइड से सुखाना पड़ता है यहाँ पेड़ बहुत जादा है तो घास जो है थोड़ा टाइम लगा के सुखता है तो मैं देख रही थी इसको दूप-दूप में डाल दूँ आगे करके और यहाँ तक यहाँ देख सकते होें आप comments नीचे यहाँ पर खाई है । गहरा है और पेड़ पेड़ए तो फिर च्छाया रहते है हैं पर अब जो मैं घास लेकि आगी हूँ रास्ता आप देख सकते हो कैसा रास्ता है यहाँ पे चला हुआ हमारा डेली का ही काम होता है रोज हमें गास लाना ही पड़ता है सुखाना है और अभी चली हुई है साथ साथ में दिबाली की स्पाई भी हमारे घरों के आसपास खुल ले रही होता है काफी स्पाई करने पड़ती है घरों के अंदर तो चलो करने ही पड़ती है लेकिन बाहर भी हमें आसपास में कुछ सफाई करने पड़ती है तो ऐसा है कुछ जी सफाई का काम चला हुआ हमारा साथ साथ में जो है खेती बाड़ी का खाना बगारा कपड़े दोना ये सारा ही काम बार साथ में सफाई बाकी जो खेतों बगारों का चलाव को सारा ही काम करना पड़ता है बच्चों की पड़ाई बगारा भी देखनी पड़ती है साथ में हमारे मकान का काम चला हुआ था पहले जो तो घर का काम चला हुआ था तो यहां पे जो को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देज़ेगा और लाइक शेयर जरूर किजिएगा तो आज बन रही है राजमा की दाल तो मैं हो गई हूँ रिलेट क्योंकि मैं घास लेके आई हूँ अभी और दाल मैं सुभा ही वॉयल कर देती हूँ तो अभी जो मैं पहले जो है चाबल डाल लूँगी और उसके बाद जो है डाल को तड़का लगाऊंगी क्योंकि चाबल बनने में टाइम लगता है और दाल को बस करका ही लगाना है तो यह जल्दी खाना बनाने का असान तरीका है पहले आप चाबल चड़ा दीजिए और तो अराम से तड़का लगा लिजिए तब तक जो है चाबल बन जाएंगे और आपका खाना जो जल्दी बन जाएगा आज जो है संडे का दिन है और बच्चों के लिए मैंने जो है राजमा बनाए है तो बच्चे जो है राजमा की दाल पसंद करते हैं जादा तो मैंना बोला चलो आज संडे है तो राजमा दाले बनाती हूँ और मैंना हमेसा की तरह टमाटर प्याज को साथ में कदुकस के लिए है और साथ में मून लूँगा तो अभी जो मैं बना लूँगी खाना और मिलते हैं नेश्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा फूल बॉच कीजिएगा बेल आइकन को दबा दीजिएगा जिससे जो आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए